बॉलिवोड एक्टर शिशान सिंग राजपूत के सिसाइट के बाद कई सेलेब्स सामने आकर बॉलिवोड के चिपे पत्ते खोल रहे हैं तमाम सेलेब्स ने आगे आकर कई सवाल उठाए हैं जैसे कि इंडस्ट्री में जिसका गौड फादर नहीं तमाम टैलेंड होने के बावजूद वो दरदर की ठोक रिखाने को मजबूर होता है इस पर अब जार्खन के गोड़ा लोकसभा शेत्र से बीजेपी सामसद निशिकान दूबे ने वीडियो जारी करते हुए नय एक जांच कराने की मांग की है निशिकान दूबे ने पूरवांचल के कलाकारों से संघर्ष का बिगुल फूकने की अपील की है और कहा है कि फिल्म इंडस्ट्री में जारी माफिया गिरी के सिंडिगेट को खत्म करना चाहिए सुसान सिंग राजपोत की आत्मत्या के बाद मैं काफी हिला हुआ साम मन काफी हुद्वेलित है और मैं विचार कर रहा हूँ कि किस तरह से पुर्वांचल के लोग, बिहार के लोग, जारखंड के लोग, उत्रप्रदेस के लोग, मद्रप्रदेस के लोग, 36 गड़ के लोग, जिस कारण से की पूरी मुंबई की फिल्म इंडस्ट्री चलती है, उसके कोई बच्चे, अमिता बच्चन को यदि छोड़ दिया जाए, त उनको किस तरह से हतोचाहित किया जाता है, किस तरह से प्रतारित किया जाता है, और किस तरह से वो आत्मात्या करने के लिए, या भीक मांगने के लिए मजबूर हो जाते हैं, और इसका सबसे बड़ा उधारन जो है सुसाम थे, दाओद इब्राहीम एक समय था कि फिल्म इं तो उसको कोई माफिया गिरी में, कोई करप्षन में, इस तरह से प्तार्डित करने की कोईचिस की जाती है कि वो मजबूरन आत्म हत्या को मजबूर हो जाए और मेरा इस कारण से पूरे पुरवांचल के कलाकारों से एक अनरोध है कि आप सरकार के उपर दबाब डालिए पुरवांचल की अलग फिल्म इंडस्ट्री बनाईए हिंदी फिल्म इंडस्ट्री हमेशा उत्तर प्रदेश म के फिल्म को बायकौड किया था या बायकौड करने का फैसला किया था या जिस फिल्म से उसको निकाला था उन समय के ऊपर अर आफ-आ-य-ार करके उनको पुर करना चाहिए और पुरवांचल के कलाकारों को एक यूनिटी और इंटीग्रीटी के साथ इस लड़ाई को साथ लेना चाहिए यही आज समय की मांग है और यही मेरा सभी कलाकारों से आग रहे है बता दे सुशान सिंग राजबूत में मुंबई में अपने फ्लैक पर फांसी लगा ली जिसके बाद कंगना रनावत प्रोड्यूसर निखिल दिवेदी शेखर कप पूर और रवीना टंडन समेत कई लोगों ने सामने आकर इंडस्ट्री के खिलाफ अपना गुस्सा जाहिर किया है निउस डेज़